हेलो दोस्तों आप सब्सक्राइब स्वागत है मेकेनिकल फोरॉम फोर यू में दोस्तों आज हम लोग मेकेनिकल इंजिनिरी का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं टॉपिक का नाम क्या है कोफिसियंट और रिस्टुटिउशन इससे रिलेटेड एससे जे इसको पहले पर लेंगे उसके बास पर नुम्रिकल करेंगे इससे क्या हो का हमारा कॉंसेट सारा किलियर हो जाएगा ठीक है ता यह देखते हैं कॉफिसेंट अपर इस्टुटिशन होता है यह रेशियो होता किसका फाइनल टूदा इनिसियल रिलेटिव वेलोसिटी का एक मान दीजिए और्थ हो गया जब गेंद और से टक्राता तो एक टक्राने का बात को जो वेलोसिटी अबाई टक्राने से पहले का यह हो गया उसका कॉफिसेंट आप रेशियो को समझाने बहुत तरह का से लिखा जाता है लेकिन मेंली यही चीज होता इसमें मतलब टक्र आने के बाद उसके पास कुछ इनरजी बच जाता है उस इनरजी कारण वह थोड़ा से ऊपर जाता है और थोड़ा से उपर जिस वह जाता है और जिस वह गीरा टक्राया यही दोनों का रेशियों जो जाएगा यही को देख लेते हैं इसमें और कुछ important points इसका कोफिसेंट क किस से करता है। यह दिनोत करता है, स्मोल एस से, और यह है, जो भी Red करता हो, कहां से वहां से कहां तक भी करता है, इसका यह जो भी, Kerry करता है, 0 से, लेकर 1 तक भी खाता है, कै कैं इसमें देख्याट का फॉर्मूला, आफर एहाँ पर 0 हो गया फिर ऊपर किसने से गया माइनस मतलब 4 से घया उपर अभी देखें यहाँ से चला वहाँ से 0 से चला और यह आखरी जब टकरा है कितना हो गया मानस 8 हो गया ठिक है तो यहां-8 ले लिए तब इतना बच गया 4 by 8 मॉड इसलिए लिए हैं ताकि माइनस साइन हड जाए ओके ना इसका कितना जागा फोर बाई एट आ गया इससे कट कर बचा हमारा वन बाई टू वन बाई टू का मतलग क्या हुआ के इसका मतलग यह हुआ कि इसका कॉफिशन डू क्रिश्ट्री इसका बोल सकते हैं मतलग जितना इनरजी गीरा उसका 50 पिप्रसंट टक्राने के कारण लॉस हो गया केवल 50% इनरजी इसके पास बचा है जिसके करण से वह बोल थोड़ा सा उपर गया है ओके ना इसको अच्छ a ball is dropped vertically downwards, it hits the floor with a velocity of 9 meter per second and bounce to a distance of 1.2 meter, find the coefficient of restriction between the floor and the ball, इसका मतलब simple भासा मन समझाद रहे, question क्या पुछना चाहा रहा, question बोर रहे, एक ball का हम उपर से vertically गिरा है, जो कि जब जमीन से टकराया, तो इसका velocity है 9 meter per second, और वह टकराने के बाद 1.2 meter उपर रुठा है, तो वह बॉल और वह फ्लोर के बेच का coefficient of restriction क्या होगा, तो आए समझते हैं, तो coefficient of restriction का formula हम क्या बताया थे, velocity after rebound, बटा velocity before rebound, rebound मतलब होता टकराने के बाद, किसी चीज़ से टकराने के बाद, तो टकराने के बाद का velocity by टकराने से पहले का velocity, यह दोनों का ratio जो होता, coefficient of restriction का लाता है, ठीक है, equal to b by u हो जाएगा, तो हम लोग जानते हैं कि b को, कोई velocity को हम क्या लिख सकते हैं, b equal to under root 2gh होता है, तो 2 का 2g का value होता 9.81 meter per second square, और h हमारा दिया हुआ, height कितना दिया हुआ, देखिए उपर, sorry दोस्तों, यहाँ पर होगा 1.2, इसको ध्यान दिजएगा, ठीक ना, कितना है, 1.2, ओके न, 1.2, और वहीं साथ से, अब हमारा क्या हो गया, formula e equal to b by u, तो b हमारा कितना निकलेगा, 4.85, पर हमारा u दिया हुआ कितना, 9, जब इसको solve करेंगे, तो हमारा answer कितना आजागा, 0.54, यहीं हमारा coefficient of restitution हो गया, ठीक ना, तो हम आसा करते का, आपको यह समझ में आ गया हो, यह समझ में आ गया हो, इसी तरह हम लोग, हम SSEJE का भी, जितना भी question पूछा गया, previous year में, सारा question धीरे दे करके, पचास-पचास question का, set बना बना के, सारा चीज़ हम लोग पढ़ाते जा रहे हैं, ओके ना, ठीक है, तो इस चैनल को subscribe कर लिए, share कर दीजिए, thank you, आज के लिए इतना ही दोस्तो, धन्यवाद,